प्रिण जी के नेत्रुतों में हम सब को तमाम तलंगाना में रहने वाले युवामोर्चा के कारेकरता को कई सारे कारेकरम दिये गए हैं इस आउसर पर भारतिय जनता युवामोर्चा गोलकुंडा जिल्ला की टीम तीनों असम्बलियों में चार मिनार कारवान गोशामल तीनों असम्बलियों में भारी तादात में बाइक राली लगाने का कारेकरम हमने आज किया है आज इस कारेकरम के मुख्यातिती के रूप में गोशामल के कॉर्पेटर लाल सिंग जी मेरे जामबाग डिविजन के कॉर्पेटर हमारे राकेश भाई सीनियर लीडर कमल भाई और यहां पर हमारे रमेशानना कई सारे लीडरों के नेतरुतों में हम इस कारेकरम को सफल करन आज बाईक राली निकालने का मकसद यही है कि तेलेंगाना को जो आजादी मिली है वो आजादी के एक साल के बाद मिली है जिस तरह से तेलंगाना में रजाकार, सरकार, निजामों ध्वारा, हिंदूों के उपर और तेलंगाना के उन्न तमाम जंता के उपर जो आत्याचार किया गया था, पोलो अपरेशन के द्वारा, उन तमाम चीजों को देश के एक मात रह से नेता जो सर्दार वल्लबभाई पटल ने यहां पर आकर हमारे तेलंगाना को आजात करने का काम किया गया लेकिन दुरभाग्यपूर्णा की बात ये है इतने साल के तेलंगाना के आजादी के बाद भी कोई भी एक भी सरकार भारतिय जंता पार्टी के सिवा तेलंगाना की मुक्ति दिवस बनाने में आज तक आगे नहीं आई है आज शरम की बात है कि तेलंगाना के मुख्य मंत्री जिस तरह से आंदोलन करकर तेलंगाना को आजाद करने की बात करे और आजादी की बात करें लेकिन आज तक पूरे 8 साल हुए लेकिन आजादी का ये जो महाउचसव है इस कारेक्रम में उन्होंने कभी नहीं है भारतिये जनता ये वाम उर्चा हम ये डिमाइन करते हैं कि 17 तारीक के दिन देश के अमिशा जी जो घ्रह मंत्री जी है उनके द्वारा परेड ग्राउन में हम फ्लागोस्टी का कारेक्रम करेंगे और उस कारेक्रम को बड़ी तादात में हम सपल करने का काम करेंगे भारत मता की आस लाटी कारेड लाटी कि 179 मिलेर सेस्थे ने बन। आरत पारीक का क्विरी पारेक्रम करेंगे